हेलो फ्रेंड्स, आज मैं मखाने की खीर बना रही हूँ। ये देखिए कितना टेस्टी बनके तैयार हुआ है। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे एक कढ़ाई को गर्म करने के लिए रख दिया है गैस पे और मैंने यहाँ पे मखाना लिया है। मखाना मैं डेढ़ कटोरी का बना रही हूँ। आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हो। मैं यहाँ पे डेढ़ कटोरी का बना रही हूँ। कढ़ाई गर्म हो चुकी है। अब मैं इसमें डेढ़ चम्मच के करीब मैं घी ऐड करूँगी। उसके बाद मैं तुरंत ही मखाना भी ऐड करूँगी क्योंकि घी गर्म हो गया था। इस तरह से दो मिनट मैं इसको भून लेती हूँ पहले, उसके बाद मैं और हाफ़ कटोरी ऐड करूँगी क्योंकि कढ़ाई गर्म है इसलिए मैं पहले एक ही कटोरी डाल रही हूँ। ये मैंने डाल दिया, इसको भी थोड़ी देर रोस्ट करना है क्योंकि ये बहुत सॉफ्ट होता है, इसको घी में भूनना ज़रूरी होता है, जिससे ये जल्दी भून भी जाता है। इस तरह से धीरे धीरे आप इसको भूनना है आपको। ये भून चुका है लगभग, ये देखिए, ये कम से कम पाँच से छः मिनट हो गया है। मैंने एकदम मध्यम आंच पे मैंने भुना है। ये देखिए, ये टूट रहा है आसानी से। ये देखिए, यानी अच्छे से ये भुन गया है। अब गैस को बंद करेंगे और एक प्लेट पे निकाल लेंगे। ये मैंने निकाल लिया एक प्लेट पे और उसी सेम कढ़ाई में मैंने तीन बाउल जिससे मैंने लिया था ना, तीन बाउल मैंने दूध डाला है इसमें। अब मैंने इसमें दो भाग कर लिया, आधा भाग को मैं ऐसे ही रहने दूँगी और आधा भाग को मैं इसमें कूट लूँगी। मैं तो ओखली में कूट रही हूँ, अगर आपके पास नहीं है तो आप बेलन से या फिर एक बार आप मिक्सी में एक राउंड ऐसे चला लें। थोड़ा दरदरा ही रखना है, ज़्यादा महीन नहीं करना है। इस तरह से देखिए मैंने कूट लिया। ये ज़्यादा बारीक नहीं करें। इस तरह से मैंने कूट लिया है आधा, देखिए आधा मैंने कूट लिया और आधा मैंने रख लिया। दूध में भी अब लगभग उबाल आ गया है। ये देखिए एक बार मैं चला लूँगी। इस तरह से दूध भी उबल गया है। अब मैं इसमें मखाना जो मैंने कूट के रखा था और ये जो खड़ा गर, खड़ा है वो वो भी इसमें मैं डाल दूँगी दोनों को एक ही साथ और इसको एक बार मैं अच्छे से चला लूँगी। इसको बार बार चलाना ज़रूरी नहीं होता है क्योंकि ये चिपकता नहीं है। आप जब भी बनाएं तो मोटी परत वाली जो कढ़ाई होती है उसी में बनाएं, स्टील वाले में थोड़ा सा चिपकता है।
ये कुछ देर हो गया है, अब मैं इसमें चार बड़ा चम्मच इसमें मैं चीनी ऐड कर रही हूँ, या फिर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप डालें। लगभग ये सात से आठ मिनट हो गया है। अब मैं इसमें दो कुटी हुई इलायची को मैंने ऐड किया। इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है, आप इलायची ज़रूर डालें। उसके बाद मैंने कुछ Dry fruits लिया है, काजू, किशमिश और बादाम, जिसको मैंने क्रश कर लिया है। इसको भी मैं इसमें डाल दूँगी और कुछ देर इसको भी मैं पकाऊँगी, क्योंकि किशमिश, काजू और बादाम को भी पकाना है इसमें, इसलिए आप चार पाँच मिनट पहले ही डालें और इसको ऐसे गाढ़ा करना है। इसको मैं थोड़ा थोड़ा इसमें से क्रश कर देती हूँ इससे इससे और जल्दी गाढ़ा हो जाएगा। इस तरह से ये देखिए पक भी गया है, आसानी से क्रश हो रहा है। ये देखिए ये काफ़ी गाढ़ा हो गया है। ये देखिए इस तरह से आप चारों तरफ से मलाई को भी ऐसे निकालते रहें इस तरह से। ये काफ़ी गाढ़ा हो गया। अब मैं गैस की आंच को बंद करूँगी, क्योंकि ये ठंडा होने के बाद ये सारे दूध को ऑब्जर्व कर लेगा। ये देखिए कुछ देर के बाद ठंडा होने के बाद ये सारे दूध को एब्जॉर्ब कर लिया है। अब मैं आपको एक बाउल में निकाल के दिखाती हूँ। ये बहुत ही टेस्टी बनता है और बहुत ही लाभदायक होता है। इसको मैं थोड़ा सा गार्निश करूँगी काजू, किशमिश, बादाम से और पिस्ता से, इस तरह से। ये देखिए कितना टेस्टी दिख रहा है। ये बहुत अच्छा लगता है खाने में, एक बार आप ज़रूर ट्राई करें। अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।